स्वागत है फिर से आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम आपको top four free AI generated website के बारे में जानकारी देने वाले हैं, जिसके द्वारा आप टेक्स्ट लिखकर इमेज जनरेट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं आजकल एआई इमेज की चारों तरफ धूम है और एआई इमेज लोग बनाकर उसे सोशल मीडिया, अपने वेबसाइट और इवन ग्राफिक डिजाइनिंग में भी उसे यूज कर रहे हैं। एज ए ग्राफिक डिजाइनर आपको भी ये पता होना चाहिए कि आप एआई इमेज कैसे और कहां से जनरेट कर सकते हैं और उसे अपने डिजाइन में किस तरह से यूज कर सकते हैं। दोस्तों, हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि एआई इमेज आजकल ट्रेंड में क्यों है और इसका इतना ज़्यादा डिमांड क्यों है। दरअसल AI image situation based, conditional based image होते हैं। हम एआई जनरेटर में उसे एक सिचुएशन कंडीशन देते हैं, क्राइटेरिया देते हैं और उस क्राइटेरिया के हिसाब से एआई जनरेटर एक इमेज जनरेट करता है, जिससे हमें अपने मन माफिक, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इमेज मिल जाती है, जिसका यूज हम अपने वर्क के लिए करते हैं। तो आइए आपका और ज़्यादा न समय लेते हुए हम उन चार वेबसाइट में कैसे हम इमेज जनरेट करेंगे ये सीखते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं लेक्सिका पे। लेक्सिका आर्ट ये एक एआई जनरेटर वेबसाइट है जहां पर हम अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इमेज जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इमेज का डिस्क्रिप्शन देना होता है। जैसे यदि आपको एक इमेज ऐसा कुछ चाहिए, a suited man with donkey face, ये हमने यहाँ पर एक कंडीशन लेक्सिका को दे दिया कि इस तरह का हमें इमेज चाहिए और उसे हम जनरेट बटन पे जब क्लिक करेंगे तो इस कंडीशन के हिसाब से वो इमेज जनरेट करके आपको दिखा देगा। ये देखिए, एक सूटेड मैन का फोटोग्राफ विथ डंकी फेस के साथ ये इमेज हमारे पास आ गई। अब डंकी की जगह यदि हम यहाँ पर डॉग कर देते हैं और फिर से जनरेट करते हैं, यहाँ पर आपको मैन का इमेज विथ डॉग फेस के साथ मिल गया, इस तरह का इमेज। और इसमें आप वेरिएशन अगर चाहते हैं तो आप वेरिएशन भी इसमें देख सकते हैं। अब हम चलते हैं अपने दूसरे वेबसाइट पे, फायरफ्लाई एडब डॉट कॉम। ये एक एआई जनरेटेड वेबसाइट है जहां पर हम अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इमेज जनरेट कर सकते हैं। जैसे हमें एलियंस का अगर फोटोग्राफ चाहिए, एलियंस विथ ह्यूमन हमने टाइप कर दिया और यहाँ पर हम उसका साइज दे देते हैं, एस्पेक्ट रेशियो, और जनरेट बटन पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर पोर्ट्रेट इमेज जनरेट होगा एलियंस विथ ह्यूमन का, एलियंस के फोटोग्राफ। यदि आपको यही चीज़ें आर्ट वाले इफेक्ट में चाहिए तो यहाँ से आर्ट बटन पर क्लिक कर देंगे तो आपको एलियंस का इमेज, आर्टिस्टिक इमेज यहाँ पर मिल जाएगा। और इसमें कुछ अगर इफेक्ट वगैरह देना चाहते हैं तो आप इफेक्ट भी दे सकते हैं। तो इसकी मदद से आप यहाँ पर इमेज जनरेट कर सकते हैं टेक्स्ट की मदद से।
ये हमारा नेक्स्ट वेबसाइट है लियोनार्डो एआई, जहाँ पर आप three D image AI image तैयार कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे टाइप किया है बर्गर ऑन टेबल, तो ये देख सकते हैं आपको प्यारे प्यारे बर्गर के इमेज टेबल का यहाँ पे मिल गया। अगर यहीं पर हम सिचुएशन इसका चेंज कर देते हैं, कंडीशन चेंज कर सकते हैं, burger eating by Indian women, और फिर जनरेट बटन पे हम क्लिक करते हैं तो ये इमेज यहाँ पे जनरेट हो रहा है। ये देख सकते हैं एक बर्गर का इमेज और यहाँ पे लोग वोमेन्स बर्गर यहाँ पे खा रहे हैं। तो आप अपने कंडीशन और सिचुएशन के हिसाब से यहाँ पर इमेज जनरेट कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट वेबसाइट है प्लेग्राउंड, यहाँ पर भी आप अच्छे अच्छे इमेज जनरेट कर सकते हैं, AI image. यहाँ क्रिएट बटन पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे प्रॉम्प्ट आएगा। प्रॉम्प्ट क्या होता है, दरअसल प्रॉम्प्ट में हम एक सिचुएशन देते हैं कि हमें कुछ इस टाइप के इमेज चाहिए। जैसे हमने यहाँ पर कुछ प्रॉम्प्ट टाइप करके रखे हैं पहले से, ये थोड़ा सा टेक्निकल है। ये प्रॉम्प्ट यहाँ पर आप टाइप कर देंगे कि हमें कुछ इस टाइप की इमेज, ये ये कंडीशन की इमेज चाहिए, और इसको यहाँ पर हाईलाइट कर देंगे। और यहाँ पर जो आपको उस इमेज में नहीं चाहिए उसे भी आप यहाँ पर मार्क कर देंगे कि हमें ये चीज़ें इमेज में नहीं चाहिए, उसको भी यहाँ पर मार्क कर देंगे। और उसके बाद जब यहाँ पर जनरेट बटन पे क्लिक करेंगे तो एक इमेज जनरेट होगी आपके परफेक्शन के हिसाब से। यहाँ पर देखिए एक टर्टल इमेज जनरेट हो गया। अब हम यहाँ पे एक दूसरा प्रॉम्प्ट लेते हैं, एक दूसरी कंडीशन यहाँ पे देते हैं और उसका नॉट एन इमेज वाला टेक्स्ट भी यहाँ पर हम दे देते हैं और इमेज जनरेट करते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर एक पोर्ट्रेट हिंदू वुमेन्स का इमेज जनरेट हो गया। इसका डायमेंशन हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं और इन सारे इमेज को आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और अपने डिजाइन में इसे यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों हम आशा करते हैं आप टेक्स्ट के द्वारा AI image generate करने के कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। आप जितना ज़्यादा इसे यूज करेंगे उतने ज़्यादा इसे अच्छे से समझना शुरू कर देंगे। तो दोस्तों हम आशा करते हैं कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो एक नए वीडियो के साथ हम फिर मिलते हैं। Take care, bye bye.